दोस्तों नमस्कार, आज हम बात करेंगे मुंबई में जो ED की छापेमारी चल रही है और ED की छापेमारी होने के बाद से अब राजनेताओं के जो अपने बयानों के साथ साथ वो जो जिस तरीके से अपनी जुबान से जो तीर निकालते हैं वो अब छिड़ चुकी है। अब sanjay raut कहते हैं कि ये बदले की भावना से ये कार्य किया जा रहा है और ये आपने शुरू किया है, खत्म हम करेंगे। अब ये देखना बाकी रह गया है कि ये जो sanjay raut है, sanjay raut ने जिस तरीके से इतने सारे बयान दिए हैं, इन बयानों से कोई भी अछूता नहीं रहा है कि कंगना रनावत का घर टूटा था, उससे पहले भी इन्होंने हरामखोर और पता नहीं क्या क्या बोला था। जो pratap sharnaik हैं, इन्होंने भी कंगना रनावत को बोला था कि मुंबई आकर के देखे हम तेरा मुंह तोड़ देंगे, हमारी जो शिवसेना की विंग महिला है वो तुम्हारा मुंह तोड़ देंगे। अब उसके बाद कंगना रनावत भी पहुंची और वो चैलेंज भी स्वीकार किया था। अब कहीं ना कहीं जो sanjay raut है वो उसी की बात को दोहरा रहे हैं कि ये बदले की भावना से ये ED के छापेमारी हो रही है। sharad pawar ने भी अब कहीं ना कहीं जो NCB की कार्रवाई है उस पर भी सवाल खड़े किए हैं और कहा है कि ये बदले की भावना से किया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि अब जो महाआघाड़ी की सरकार है उसमें कहीं ना कहीं ऐसा लगता है और बीजेपी बार-बार कहती आ रही है कि कुछ दिन की मेहमान है और कुछ दिन में ये सरकार गिर जानी है। अब सबसे बड़ी बात है sanjay raut का बयान होता है, फिर जो pratap sharnaik हैं इन्होंने भी सुशांत केस में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया था और उसी को आज देखा जा रहा है कि उसी उन्हीं बयानों की वजह से ED की कार्रवाई हुई है। नहीं, ऐसा नहीं है। ऐसा है कि जो टॉप ग्रुप है, जो इनका जो सिक्योरिटी एजेंसी है, वहां से कुछ पैसा ट्रांसफर होने की बात हुई है। मनी लॉन्ड्रिंग 200 करोड़ का पैसा ट्रांसफर हुआ है, ऐसी कुछ चर्चाएं हैं और उसकी वजह से ED का छापा मारा गया है। वहां पर 10 जगह छापे मारे हैं। ऐसा नहीं है कि वो बदले की भावना से कार्य कर रही है। हाँ, काम तो कर रही है पर उस जगह कर रही है जहां पर जो घपला है या फिर मनी लॉन्ड्रिंग का है या फिर हवाले का पैसा है, ED वहां पर काम करती है। NCB ड्रग माफिया या फिर जो ड्रग्स का काम करते हैं वहां पर काम करती है। और सीबीआई है, सीबीआई उस जगह काम करती है जहां उनको अंदेशा होता है कि जो कानूनन रूप से जो चीजें जो फंसती हुई नजर आती हैं वहां पर काम करती है। ये सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर ED का जो कार्रवाई है उसे आज बदले की भावना से देखा जा रहा है। सबसे बड़ी बात है कि जब कांग्रेस की सरकार थी उस समय भी ED छापेमारी करती थी, सीबीआई के भी छापेमारी होती थी। क्या उस समय भी बदले की भावना से ये कार्य किए जाते थे क्या? pratap sharnaik है, जब अर्नब गोस्वामी मुखर होकर के जब सुशांत के मुद्दे को उठा रहे थे और सरकार से सवाल कर रहे थे तो उस समय विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव लाए थे। ED का छापा पड़ रहा है तो उसको वहां उससे जोड़ा जा रहा है कि अगर उन्होंने अर्नब गोस्वामी के ऊपर या फिर कंगना रनावत के ऊपर उन्होंने इस तरीके के बयान दिए हैं तो इस वजह से ED की कार्रवाई हो रही है। ड्रग माफियाओं को कब्जे में ले रही है, NCB के ऊपर हमला हो जाता है, उस समय ना sanjay raut बोलते हैं ना sharad pawar बोलते हैं। और सबसे बड़ी बात है, जब ED की कार्रवाई होने लगती है तो ये सब लोग बोलना शुरू कर देते हैं। संजय निरुपम ने तो बहुत बड़ी बात कह दी कि जो बाला साहब ठाकरे थे वो भ्रष्टाचारियों की बात करते थे, आज कहीं ना कहीं उन्हीं के अगल बगल के लोग भ्रष्टाचारी निकलते हुए नजर आ रहे हैं। अब सबसे बड़ी बात है कि जो इम्तियाज खत्री है वो सुशांत के केस में कहीं ना कहीं नाम उछाला गया और कहीं ना कहीं उनके साथ भी फोटोज वीडियोस देखने को मिले। अब सबसे बड़ी बात है कि वो उनका भी pratap sharnaik से संबंध है, क्योंकि प्रॉपर्टी डीलर हैं, बड़े-बड़े लोगों से इनके कारोबार होते हैं, तो कहीं ना कहीं जो पैसा है वो भी इधर-उधर हुआ होगा, तभी ED ने ये कार्रवाई की है, उनके लड़के को बिठा करके पूछताछ की है। कंगना रनावत को खुले आम चुनौती देते थे कि मुंबई आकर के दिखाओ, मुंह तोड़ दिया जाएगा। फिर उसके बाद विशेषाधिकार का हनन का जो अर्नब गोस्वामी के खिलाफ प्रस्ताव पास कराते हैं। फिर उसके बाद इन्होंने कहा था कि दाऊद को भी ये सुरक्षा मुहैया करा सकते हैं, क्योंकि कंगना ने बोला था कि ये पाक अधिकृत कश्मीर लगता है मुंबई, क्योंकि यहाँ पर कानून और संविधान की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। तो कौन सी बड़ी बात कह दी थी उस समय। अब pratap sharnaik है, उन्होंने तो कह दिया कि अगर मुंबई और शिवसेना या महाराष्ट्र की सरकार के खिलाफ अगर दाऊद भी कुछ बोल दे तो उनको भी जेड प्लस की सुरक्षा दे दी जाएगी। जो छापेमारी है उससे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि जो अभी तो एक सरकार के बहुत करीबी नेता के साथ छापेमारी हुई है और हो सकता है कि और बड़े-बड़े लोगों के पा-, पास भी अब छापेमारी हो और उससे शिवसेना है वो भी अब घबराई हुई है कि कहीं ऐसा ना हो कि जो शिवसेना के बहुत करीबी और जो जिस तरीके से जो अन्वय नाइक के साथ या फिर जो अर्नब गोस्वामी को जिस केस में अंदर डाला गया था उसके जो डीलिंग हुई थी जो रश्मि ठाकरे के साथ, अब कहीं ना कहीं उस पर भी ED कहीं कार्रवाई ना कर दे और वहां से कुछ निकल के ना आ जाए। अब कहीं ना कहीं जो शिवसेना है उसके अंदर खलबली मची हुई है, शिवसेना के साथ साथ NCB में भी मची हुई है, कांग्रेस के नेताओं में भी अब खलबली मची हुई है कि अब जो जो भ्रष्टाचारी है उनके पैरों के नीचे से जमीन खिसकी हुई है। अब यह देखना बाकी होगा कि ED अब किधर रुख करती है और आगे की कार्रवाई क्या रहेगी। इससे साफ-साफ पता चल जाएगा कि मुंबई के अंदर कितने राजनेता भ्रष्टाचारी हैं और कितने दूध के धुले हुए हैं।